नमस्कार। और अक्सर एक बात कही जाती है कि अगर काम करने वाला है तो वो कुछ भी कर सकता है, कैसे भी, लेकिन वो करके दिखाएगा। तो इसका सीधा सीधा एग्जाम्पल हमारे सामने है Mizoram football एसोसिएशन। तो हाल ही में Mizoram football एसोसिएशन ने reliancefoundation के साथ एक पार्टनरशिप करी है। तो आपको पता है कि अभी जो रिलायंस है वो बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है, जहां जहां football आ रहा है वहां पे आपको रिलायंस नजर आ ही जाता है। तो अभी Mizoram football एसोसिएशन के साथ reliancefoundation ने करी है एक पार्टनरशिप, और उस पार्टनरशिप के अंदर वो मेनली करने वाले हैं footballdevelopment. और इन सबके पीछे किसका हाथ है? तो इन सबके पीछे हाथ है Mizoram football एसोसिएशन के सेक्रेटरी टेटे हमार जो है, जो कि पहले भी वहां पे एक आइडल के रूप में निकल चुके हैं कि कैसे football को बढ़ाया जाता है। वहां पर उन्होंने Mizoram लीग जो बनाई है, india की सबसे प्रोफेशनल लीग जो Mizoram की लीग है, वो टेटे हमार ने आइडिया लगाया कि कैसे वो बेटर कर सकते हैं। तो आज देखिए उनकी football कितनी अच्छी ग्रो कर रही है। तो टेटे हमार जो है सीधे सीधा एग्जाम्पल है हमारे देश में कि कैसे काम करना पड़ता है football एसोसिएशंस को। और यहाँ जो जितने एसोसिएशन सो रहे हैं ना, football एसोसिएशन स्टेट वाले, उनके मुंह पे तमाचा मारते टेटे हमार कि भैया देखो मैं करके दिखा रहा हूं ना, आपसे क्यों नहीं हो रहा। तो रिलायंस और Mizoram एफ एक लीग लेकर आ रही है जो कि चिल्ड्रन लीग, जिसमें पूरे बच्चे खेलेंगे। मतलब ऐसा समझ लीजिए कि ग्रास रूट डेवलपमेंट है, उसके ऊपर पूरी तरह से दोनों मिलकर ध्यान देने वाले। तो इसमें जो है 6 साल के बच्चों से लेकर 13 साल के बच्चों तक की लीग कराई जाएगी, जो कि Mizoram में 4 लोकेशंस पर होगी, जिसमें से 2 लोकेशंस पर जो Mizoram football एसोसिएशन है वो करवाएगी लीग को, और 2 जगह पर रिलायंस जो है वो लीग करवाएगी। तो इस तरीके से दोनों मिलके वहां पे लीग करवाएंगे और बच्चों को डेवलप करेंगे। तो देखिए जो लीग है ये india में सबसे यूनिक initiative है। मतलब 6 साल के बच्चों से 13 साल के बच्चों तक के लिए एक चिल्ड्रन लीग लेकर आ रहे हैं, और जो कि बहुत, अ, बेनिफिशियल होने वाली। कैसे, वही मैं आपको आगे बताऊंगा कि देखिए इसमें मिनिमम 30 गेम्स खेले जाएंगे। मतलब एक प्लेयर को, एक बच्चे को 30 गेम खेलने को मिलने वाले हैं। तो सोचिए 30 गेम जो एक नीड होती है बच्चों को मिलना चाहिए, है ना, उनके अर्ली एज में गेम्स, इस लीग के माध्यम से वो गेम टाइम पूरा करने वाले हैं। तो 30 गेम मिनिमम खेलने मिलने ही वाले हैं, तो ये कितनी अच्छी बात है। उसके बाद रिलायंस ने एक और चीज ये बोली है कि जो अच्छे प्लेयर्स रहेंगे, डिजर्विंग प्लेयर्स, उनको एक्सपोजर के लिए भी बिल्कुल भेजा जाएगा। तो जो कि एक मोटिवेशन होती है कि अगर हम अच्छा खेलेंगे तो इस लीग के ऊपर भी हम निकलेंगे और कहीं जाएंगे। तो ये एक मोटिवेशन पहले से रिलायंस ने वहां पे डाल दी है। तभी बच्चों के अंदर एक उत्साह और रहेगा कि अगर हम अच्छा खेलेंगे, अच्छा परफॉर्म करेंगे तो हम और आगे निकलेंगे और आगे जाएंगे। तो ये जो initiative है ये ऐसा initiative है जिसको हर स्टेट एसोसिएशन के जो होती है ना उनकी बॉडी, उसको सोचना चाहिए कि यार हम भी ऐसा कुछ कर लें हमारे स्टेट में, Mizoram वालों से कुछ तो सीखो।
है ना। अभी क्या ही सीखेंगे, नहीं सीखने वाले ये। बाकी हम आगे बढ़ते हैं कि ये जो पार्टनरशिप है Mizoram को और क्या फायदे देने वाली है। तो इस पार्टनरशिप के अंडर जो है रिलायंस बहुत सारे काम करने वाली है Mizoram में, जिसमें है coach education and development, referee development, weekly coaching programme for kids, quarterly local camps भी लगेंगे वहां के जो इमर्जिंग प्लेयर्स निकलेंगे उनके लिए, इंटर डिस्ट्रिक्ट चैंपियनशिप भी होगी। उसके बाद बेस्ट में बेस्ट जो प्लेयर रहेंगे उनको मुंबई में जो रिलायंस एकेडमी है वहां पे कैंप के लिए भेजा जाएगा। तो इतनी सारी चीज तो मिलेगी ही, साथ में अभी अभी जो रिलायंस है उन्होंने Mizoram football एसोसिएशन को एक एम्बुलेंस भी दी है। तो रिलायंस जो एकदम Mizoram के साथ जोर शोर से मिलके काम करने के लिए तैयार हो चुका है। अब देखने वाली बात यह है कि अदर स्टेट या aiff इस चीज को किस तरह से देखता है और वो अदर स्टेट के एसोसिएशन के जो हेड्स है या वहाँ की जो मैनेजमेंट है उनको थोड़ा सा बोले ऐसा, यार देखो Mizoram वाले क्या कर रहे हैं, तुम तो थोड़ा बहुत करो, है ना, उतना नहीं कम से कम थोड़ा बहुत तो करो। तो अभी बहुत सारे स्टेट्स है जहां पर ये लाना है, क्योंकि ये तो initiative Mizoram में आया है। अभी इस initiative को और जगह फॉलो किया जाएगा तो कितनी अच्छी बात होगी। आप सोचिए अंडर सिक्स से लेकर अंडर थर्टीन तक के बच्चों को एक प्रॉपर चिल्ड्रन लीग मिल जाए तो कितना अच्छा है। और अंडर थर्टीन के वहां से यूथ ileague भी चालू हो ही जाती है, उसके बाद एलिट यूथ लीग भी आई गई है। तो ये जो सिस्टम है ऐसा अगर पूरे india में बन जाए तो भैया एकदम चार चांद लग जाए football में हमारी, है ना। तो ये बात है जो समझने की है, जो कि फैंस को भी समझ में आती है, प्लेयर्स को भी समझ में आती है, कोचेस को भी समझ में आती है, लेकिन जो गद्दी पर विराजमान है उनको समझ में नहीं आती, तभी तो लाते नहीं है ना, अगर आती तो ला लेते। तो मतलब Mizoram के जो सेक्रेटरी साहब है वो कितने यानी कि जुझारू है football के लिए। आप देखिए कि Mizoram लीग को इतनी अच्छी करना, Mizoram के football को इतनी अच्छी करना, और अब चिल्ड्रन लीग जैसा initiative लेकर आना और रिलायंस जैसी बड़ी कंपनी को अपने साथ मिलाना, तो ये सब कोई छोटा काम नहीं है कि रिलायंस को Mizoram में लेकर आए वो कि आप यहाँ पर काम कीजिए, यहाँ पर पैसा लगाइए, तो ये कोई छोटी बात तो नहीं है, ये बड़ी बात है। तो आप सोचिए कि ऐसे लोगों की एक्चुअली में ज़रूरत है जो दिल से डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करें। तो टेटे हमारे जो है Mizoram football के सेक्रेटरी एकदम काबिल तारीफ काम कर रहे हैं, और I hope कि अगर दूसरे स्टेट इसको कहीं से झांक ले और सीख ले तो india की football में वही बहुत बड़ा योगदान रहेगा कि आप देख के थोड़ा सा फॉलो ही करवा दो, बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए किसी को। प्लेयर्स को खेलने मिल जाएगा, बच्चों से खेलना चालू हो जाएगा। तो आगे जो हम बोलते हैं ना कि यार बच्चों से सही डेवलपमेंट नहीं मिलता तो लेट एज में चालू करते हैं, तो वो जो सिलसिला सीधे खत्म हो जाएगा ना, बच्चा छह साल से ही खेलने लग जाएगा। तो आप इस पर आपकी राय जरूर दीजिएगा कि Mizoram football एसोसिएशन का initiative जो रिलायंस के साथ मिलकर वो लेकर आ रहे हैं, ये आपको कैसा लगा, और क्या मेरी तरह आप भी चाहते हैं कि अदर स्टेट इससे कुछ सीखे और वो भी कुछ initiative लेकर आए? तो आप जो भी कहना चाहें आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा, और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।